नमस्कार, आप देख रहे हैं Y I S news. इधर आज यूपी वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन के सभी पदाधिकारियों ने प्रतापगढ़ जनपद में टीवी पत्रकार शलभ श्रीवास्तव की संदिग्ध अवस्था में मौत के मामले में मुरादाबाद मंडल आयुक्त अजय कुमार सिंह से की मुलाकात, उनके माध्यम से मुख्यमंत्री को भेजा ज्ञापन। आरोपियों की शीघ्र गिरफ्तारी, सी बी आई जांच के साथ और परिवार वालों को पचास लाख की आर्थिक सहायता प्रदान करने की की मांग। यूनियन के सभी अधिक अधिकारियों ने यह भी कहा कि शलभ श्रीवास्तव ने एक दिन पहले पुलिस को सूचना दी थी कि उसकी जान को खतरा है, लेकिन पुलिस ने उसको नहीं माना और आरोपियों ने अपने वारदात को अंजाम दिया। अतः इस पर शीघ्र ही जांच होनी चाहिए।
सर, प्रतापगढ़ में जो पत्रकार साथी की मौत हुई है उसको लेकर ज्ञापन दिया है, क्या मांग की है पत्रकार साथी ने?
हम्म आज यू पी वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन मुरादाबाद ने माननीय मुख्यमंत्री जी को संबोधित एक ज्ञापन सौंपा है। इसमें उसके उस मौत की जांच और उसमें मुआवजे की मांग की गई है। इसको मैं इसमें अग्रिम कार्रवाई के लिए मैं तत्काल इसको आगे की कार्रवाई के लिए भेज रहा हूँ।
Thank you sir. Thank you sir.
सही बनना फिर।
ये देखिए किन मांगों को लेकर आज ज्ञापन दिया गया आपको द्वारा।
आज एक बहुत ही दुर्घट बहुत ही दुखद दुर्घटना हुई है। प्रतापगढ़ जनपद में एक टीवी चैनल के पत्रकार की संदिग्ध अवस्था में मौत हो गई। ठीक एक दिन पहले ही उन्होंने ए डी जी प्रयागराज जी को एक पत्र, शिकायती पत्र दिया था, जिसमें उन्होंने आशंका जताई थी कि उनकी हत्या की जा सकती है और इसके बावजूद जो है उस पत्र को देने के चौबीस घंटे के बाद ही उनकी संदिग्ध अवस्था में प्रतापगढ़ जनपद में सुलभ श्रीवास्तव का शव मिलता है और पुलिस महज चार घंटे में ये कह देती है कि ये सड़क दुर्घटना है जिनमें उनकी मौत हुई है, जबकि चोट के निशान भी मिले हैं और पत्र भी दिया गया। इसके बावजूद उनकी जो है शराब माफियाओं के द्वारा हत्या किए जाने की अभी तक बात सामने आई है। मैं यू पी वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन की ओर से इस मामले पे सी बी आई जांच कराने की मांग करता हूं राज्य सरकार से। इसके साथ ही पत्रकारों की सुरक्षा को सुनिश्चित करने की मांग करता हूं। जो पत्रकार दिवंगत हुए हैं टीवी चैनल के, उनकी पारिवारिक परिवार की आर्थिक सहायता के लिए मैं राज्य सरकार से मांग करता हूं कि उनके परिवार को पचास लाख रुपए की आर्थिक मदद की जाए और जो भी इस मामले के दोषी हैं, जो भी शराब माफिया इस मामले के दोषी हैं, उनके खिलाफ सी बी आई जांच करके उन्हें तत्काल जेल भेजने की कार्रवाई।
इधर बिलारी कोतवाली के हाथीपुर बहाउद्दीन गांव में रविवार सुबह रंजिशन युवक को घायल करने की घटना में दो आरोपियों के खिलाफ की गई रिपोर्ट दर्ज। हाथीपुर बहाउद्दीन निवासी सुधीर सिंह ने पुलिस को तहरीर देकर बताया कि वह सुबह के समय हेयर कटिंग की दुकान पर दाढ़ी बनवाने के लिए गया था, तभी निवासी मोहल्ला ओम विहार कॉलोनी सोनू और वीर भगत सिंह निवासी हाथी बहाउद्दीन ने उसे दुकान के बाहर घेर लिया और लाठी डंडे व तमंचे की बट मारकर घायल कर दिया। सुधीर का आरोप है कि चार दिन पहले भी टू व्हील पर विपक्षियों ने उसके साथ मारपीट की थी। पुलिस ने घायल का उपचार करने के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भेज दिया और रिपोर्ट दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
इधर बिलारी क्षेत्र के ग्राम मल्लपुर जन्नू में दस दिवसीय क्रिकेट टूर्नामेंट का उद्घाटन बिलारी विधायक मोहम्मद फहीम इरफान द्वारा फीता काटकर किया गया। टूर्नामेंट के प्रथम दिन दो टीमों का मैच हुआ, जिसमें सराय इमाम की टीम द्वारा तैंतीस रन से मैच जीता गया। इस मैच में नीलू यादव द्वारा बारह रन और चार विकेट लेने पर मैन ऑफ the match से नवाजा गया। मैच में कमेंट्री प्रखर शर्मा और एम्पायरिंग ललित यादव व संजीव यादव ने की। इस अवसर पर सौरभ यादव, संदीप यादव, अभिषेक यादव, अमित यादव यादव विकास यादव आदि मौजूद रहे। इधर बालू लदी ट्रैक्टर ट्रॉली से दबकर एक बालक की मौत। स्थानीय थाना क्षेत्र के ग्राम पिपराघाट मुस्तविकल में एक आठ वर्षीय बालक की उस समय दर्दनाक मौत हो गई जब एक तेज रफ्तार बालू लदी ट्रैक्टर ट्रॉली के चपेट में आ गया, जिसके चलते आक्रोशित ग्रामीणों ने ट्रैक्टर ट्रॉली को चालक सहित घेर विरोध प्रदर्शन करते हुए दोषी के विरुद्ध कार्रवाई तथा मृतक के परिजनों को मुआवजा दिलाए जाने की मांग को लेकर सेवरही प्रोजहां मार्ग जाम कर दिया गया। घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंची सेवरही पुलिस ने आक्रोशित ग्रामीणों को कार्रवाई का भरोसा दिलाया, सड़क जाम हटाने की अपील की। सूत्रों की माने तो उक्त गांव की सड़क के रास्ते अवैध बालू खनन का सिलसिला बदस्तूर जारी है। प्रशासनिक प्रशासनिक मिली भगत से दर्जनों की संख्या में ट्रैक्टर ट्रॉली बालू से ओवरलोड हो रात के अंधेरे में दिन दहाड़े फर्राटा भरती नजर आते हैं। वहीं ग्रामीणों ने पुलिस पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा, यदि पुलिस प्रशासन सक्रिय हो तो अवैध बालू खनन व नौसिखिए ट्रैक्टर चालकों पर लगाम लगाई जा सकती है और ऐसी घटनाओं पर बहुत हद तक विराम लग सकता है। उपरोक्त के संदर्भ में थाना अध्यक्ष सेवरही महेंद्र कुमार चतुर्वेदी ने बताया कि मामला संज्ञान में है। घटना की सूचना मिलने पर ट्रैक्टर ट्रॉली को कब्जे में लेकर चालक से आवश्यक पूछताछ की जा रही है।